हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का doubtnut live में। तो आज अपनी पहली क्लास है बेटा light reflection and refraction की, और इसी तरह से हमारी क्लासें चलती रहेंगी। आपने इस ऑसम कोर्स को ज्वाइन किया है इस उम्मीद के साथ में कि बहुत सारे मार्क्स आप लेके आए साइंस में। तो फिजिक्स का जो पोर्शन रहेगा वो मैं करवाऊंगा, जिसमें अपने चैप्टर आएंगे light reflection and refraction. उसके अलावा करंट, करंट के दो इफेक्ट, हीटिंग इफेक्ट और मैग्नेटिक इफेक्ट, और अपना एनर्जी वाला चैप्टर। ठीक है बेटा, चलिए तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। सबसे पहले चैप्टर के कंटेंट के साथ में कि हमें क्या-क्या इस चैप्टर में पढ़ना है। तो Chapter Division के साथ स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहली चीज जो हमें इस चैप्टर में पढ़नी है that is reflection. ठीक है, रिफ्लेक्शन के बारे में हम सबसे पहले पढ़ेंगे। और रिफ्लेक्शन में क्या पढ़ेंगे बेटा, image formed from plane mirror, के किसी भी प्लेन मिरर से कैसे इमेज बनाई जाती है। उसके बाद हम रिफ्लेक्शन पढ़ेंगे कर्व्ड सरफेस से, कि प्लेन के अलावा कर्व्ड सरफेस अगर होगी तो उससे भी इमेज फॉर्म की जा सकती है। ठीक, उसके बाद कॉन्वेक्स और कॉन्केव मिरर्स, यानी कि कर्व्ड सरफेस को ही हम कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर बोलते हैं। इसके डिफरेंट डिफरेंट केसेस होंगे कि कहां पे ऑब्जेक्ट को रखेंगे कि कहां पे इमेज बनेगी। क्लियर है बेटा? फिर हम एक और डिफरेंट पार्ट पे आएंगे जिसे रिफ्रैक्शन के नाम से जाना जाएगा। अंतर क्या है अभी डिस्कस कर लेंगे, लेकिन पहले ये समझ लेते हैं चैप्टर में हमें तैयार क्या करना है, क्या क्या मामला है जो हमें पढ़ना है। Refraction from a glass slab, किसी भी कांच की ग्लास स्लैब से, कांच की स्लैब से यानी कि पट्टी से जो ट्रांसपेरेंट हो, वहां से कैसे रिफ्रैक्शन होता है, और फिर कर्व्ड सरफेस यानी कि अपने लेंसेज से कैसे रिफ्रैक्शन होता है। इन्हीं सब चीजों के बारे में पढ़ना है। हम आम जीवन में हमेशा ये देखते रहे हैं कि हमें किसी मिरर में अपनी इमेज बड़ी दिखाई देती है, किसी में छोटी दिखाई देती है। ठीक है, सिमिलर केस देखते किसी में बराबर दिखाई देती है। घर में भाई साहब आपने शीशा तो देखा है ना, जैसी शक्ल है वैसी नजर आती है। ऐसा तो नहीं है कि आप शाहरुख खान जैसे दिख रहे हो, है ना, ऐसा तो नहीं होता है। चलिए, तो ये सारा का सारा जो काम हो रहा है लाइट के कारण हो रहा है, फिनोमिनाज है लाइट के जो वहां पे एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं बेटा चैप्टर को। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है light reflection and refraction. ये दो फिनोमिना है लाइट के जो लाइट फॉलो करती है। लाइट दोनों को फॉलो करती है। अब हमें जो आज पढ़ना है वो रिफ्लेक्शन होगा। रिफ्लेक्शन को खत्म करेंगे, उसके बाद हम रिफ्रैक्शन पे आएंगे। ठीक है बेटा, चलिए तो लाइट के बारे में सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं कि लाइट होती क्या है। यार देखो, लाइट एक ऐसा, ऐसी वेव है, या बोल सकते हैं कि ऐसी फिजिकल एंटिटी है जो हमारे लिए चीजों को दिखाती है हमें। Light enables us to see this beautiful world. Light हमें इस बहुत ही खूबसूरत संसार को दिखाती है। कैसे दिखाती है देखो बताता हूं।
मान लो आप यहां पे खड़े हुए हो, ठीक है, यहां पे खड़े हुए हो आप, ठीक, यहां पे एक पेड़ है, क्या है बेटा, एक पेड़ है यहां पे, ठीक है भाई साहब, है ना। अब देखो यार दिन में क्या है, सूरज जो है वो सन है ना, वो क्या है, वो सबसे बड़ा एनर्जी का सोर्स है और लाइट का भी सोर्स है, ठीक। एक्चुअल में क्या होता है कि सन से लाइट रेज यहां पे टकराती हैं और पूरे पेड़ पे ही टकराएंगे। मैं बस एक दिखा रहा हूं, सन से लाइट रेज आई, टकराई और टकरा के वापस हमारी आंखों पे आती है। जो रे जहां पे टकराती है और आंख पे आती है ना, वही पार्ट हमें दिखता है। इस रे के कारण हमें ये वाला पार्ट दिख रहा होगा। अभी सारी चीजों पे आऊंगा धीरे धीरे, बस समझना। अगर यहां से एक रे ऐसे आएगी, मतलब इस प्रकार से यहां टकराएगी और मेरी आंखों पे आएगी, तो मुझे ये वाला पार्ट दिखेगा। तो ऐसे अनंत रेस पेड़ पे आती है और मेरी आंखों पे रिफ्लेक्ट होके आती है, तो मुझे ये पेड़ नजर आता है। रात में तो नहीं आता, पेड़ तो वहीं पे है। मान लो पूरे गांव में बिजली चली जाए, लाइट चली जाए, बिल्कुल एकदम गुमनाम अंधेरा, कोई नहीं, मुझे ये पेड़ नजर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि अब सूरज से रोशनी टकरा के मेरी आंखों पे नहीं आ रही है, क्योंकि अब आसपास में कोई एनर्जी का सोर्स नहीं है, कोई लाइट सोर्स नहीं है जिससे लाइट टकराए और वापस मेरी आंखों पे आए। इस पूरी प्रक्रिया को बोलते हैं रिफ्लेक्शन। क्या होता है बेटा रिफ्लेक्शन? रिफ्लेक्शन होता है एक लाइट रे का किसी भी ऑब्जेक्ट से टकरा के या सरफेस से टकरा के उसी मीडियम में वापस लौट जाना, है ना। लिख देते हैं डेफिनेशन इसकी और आप लोगों को नोट करनी है बेटा। रिफ्लेक्शन के बारे में बात कर रहा हूं और उसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं जिनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले सबसे बेसिक चीज कि रिफ्लेक्शन होता क्या है। लाइट का फिनोमिना है। क्या है बेटा? लाइट का फिनोमिना है। लाइट इसे फॉलो करती है। क्या करती है? फॉलो करती है। अभी सारी चीजें क्लियर होंगी धीरे धीरे, ठीक है, सारी चीजें क्लियर होंगी। तो रिफ्लेक्शन क्या होता है? It is phenomena of light. और इसकी डेफिनेशन हम लिख सकते हैं कि इफ आ लाइट रे, अब आपके दिमाग में एक डाउट आना चाहिए, सर ये लाइट रे का क्या मतलब है, ये भी बताएंगे बेटा। If a light ray incident incident on a surface and bounces back bounces back in the same medium, same medium, ठीक है, this phenomena of light, this phenomena phenomena of light is called reflection. क्या कहलाता है बेटा? रिफ्लेक्शन कहलाता है। नोट करेंगे फटाफट रिफ्लेक्शन की डेफिनेशन को कि रिफ्लेक्शन क्या होता है। If a light ray incident on a surface, देखिए लाइट रे है, लाइट रे क्या होती है वो भी बता दूंगा। लाइट से मतलब सूरज से या किसी भी सोर्स से, जैसे बल्ब से क्या आती है हमारे पास रोशनी, तो वो रोशनी जिस डायरेक्शन में आ रही है ना उस डायरेक्शन में हम एक तीर का निशान लगा दे तो उसे लाइट रे बोलते हैं। बस इतना याद रख लेना। मतलब जिस डायरेक्शन में लाइट जाती है उस डायरेक्शन में हम लाइट को दिखाने के लिए ऐसे तीर का निशान लगाते हैं, तो इसको लाइट रे बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा बेटा? लाइट रे। इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है अपने पास में, सारी बात करेंगे। सबसे पहले रिफ्लेक्शन के फिनोमिना को समझते क्या है। मान लीजिए लाइट रे है, ऐसे आ रही है वहां से बल्ब से, ऐसे आई ऐसे आई, टकराई। अब टकरा के इसके पास बहुत सारी चॉइस है, या तो ये इसके अंदर ही घुस जाए और पार होके निकल जाए, या फिर ये टकरा के वापस उसी मीडियम में चली जाए। किस मीडियम में? जिससे ये आई है। ये कहां से आई है? हवा से आई है, टकरा के वापस हवा में चली गई। इस फिनोमिना को बोला जाता है reflection of light. क्या बोला मैंने? एक ही बार में याद होना चाहिए बेटा, बार बार हम लोग क्या करेंगे, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। एक ही बार में आप लोगों को चीज याद होनी चाहिए, है ना, ताकि आपको भी बार बार पढ़ना ना पड़े। कि if a light ray incident on a surface and bounces back in the same medium, ठीक है, this phenomena is called light reflection of light. ऐसे आई और ऐसे गई, incident on a surface and bounces back on the same medium. बस अब कभी भी नहीं भूलेगा तू, अब तेरे लिए लाइफ टाइम सेट हो चुकी है definition. Incident on a surface and bounces back in the same medium, ठीक है, क्लियर है। इसे ही बोलते हैं reflection of light. अब ये सरफेस के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो टकरा के वापस जाएगी या नहीं जाएगी, सरफेस के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर मैं कांच ले लूं तो उसमें से तो पार हो जाती है लाइट रे, लेकिन सरफेस पीछे से पॉलिश हो, यानी कि पीछे से जैसे ये बोर्ड है, इस पे पीछे काला काला कुछ लगा हुआ है, पॉलिश है, तो इसके अंदर नहीं जाएगी, इस पे टकरा के वापस जाएगी। तो ये तो सरफेस पे डिपेंड करता है कि सरफेस कैसी है, वो टकरा के वापस जाएगी लाइट रे या उसी में घुसेगी। बट रिफ्लेक्शन की डेफिनेशन वन मार्क की अपने को पूछी जाती रही है हमेशा से ही। एक मार्क का सवाल आता है बेटा सीबीएसई बोर्ड में, क्या आता है, क्या आता है कि रिफ्लेक्शन की डेफिनेशन बताओ। तो हम क्या कहते हैं कि if a light ray incident on a surface and bounces back on the same medium, then this phenomena of light is called reflection.
ठीक है, चलिए, तो रिफ्लेक्शन की कहानी आपको काफी क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद हम लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन की चर्चा करने वाले हैं कि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होते हैं, रिफ्लेक्शन होता कैसे है, फॉलो कैसे होता है। लेकिन उससे पहले बेटा कुछ डेफिनेशंस पढ़ लेते हैं जो कि आपको डेफिनेटली काम आने वाली हैं आपके पेपर में। देखो लाइट क्या है, आपके दिमाग में आया होगा कि सर लाइट की डेफिनेशन बताओ, तो आपको लिखना light is an electromagnetic wave that travels in a straight line. Light कैसे ट्रेवल करती है, हम मानते हैं स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। किसमें ट्रेवल करती है? स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। अब आपको रिफ्लेक्शन की अगर किताबी भाषा में डेफिनेशन देखनी है, मतलब मतलब वही है, देखो light falls on a surface and reflected back. Reflected की जगह आप लिख सकते हो बाउंसेस बैक, क्योंकि रिफ्लेक्शन का ही तो मतलब बता रहे हैं हम। बाउंसेस बैक लिख सकते हो, bounces back into the same medium, we say reflection has taken place. मतलब मैंने जो आपको डेफिनेशन बताई है दैट इज मोर एक्यूरेट, ज्यादा एक्यूरेट है किताब की डेफिनेशन से, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। ठीक है बेटा, एक नंबर का सवाल मैंने आपको बता ही दिया कि क्या होता है कि when light falls on a surface, के सरफेस पे आई, टकराई और वापस लौट गई तो रिफ्लेक्शन हुआ है, बस इतना याद रखना है। ठीक है, चलिए, तो ये डेफिनेशन से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप बेशक आगे के रेफरेंस के लिए, है ना। चलिए बेटा आगे चलते हैं। अब बात आती है कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स की जो हमें सीखनी है। ठीक है, कि इंसिडेंट रे क्या है, रिफ्लेक्टेड रे क्या है, नॉर्मल क्या, इन सब के बारे में बात करूंगा भाई। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में क्या है, इनकी ही बात करने वाला हूं। ठीक, सबसे पहली चीज definition incident ray. Incident ray क्या है? The ray of light that falls on the reflecting surface. अब रिफ्लेक्टिंग सरफेस क्या है, हम प्लेन मिरर पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं बेटा? प्लेन मिरर। ठीक है, तो आपने घर में जो मिरर लगा होता है ना बेटा, वो प्लेन मिरर ही होता है। घर में जो अपने मिरर लगा होता है ना, वो प्लेन मिरर ही होता है। उस मिरर के देखना पीछे वाली सरफेस पे पॉलिश होती है। क्या होती है बेटा? पॉलिश होती है। जब भी किसी कांच की सरफेस को एक साइड से पॉलिश कर दिया जाए, जब भी किसी कांच की फ्लैट सरफेस को एक साइड से पॉलिश कर दिया जाए तो वो बन जाती है मिरर। क्या बन जाती है? मिरर। और मिरर से ही आज हम प्लेन मिरर, प्लेन मिरर से ही आज हम रिफ्लेक्शन पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? जब भी किसी फ्लैट कांच की सरफेस को पीछे से पॉलिश कर दिया जाए तो वो बन जाती है एक मिरर, फ्लैट मिरर। हालांकि इसकी डेफिनेशन आपको नहीं पूछी जाएगी कि मिरर की डेफिनेशन बताओ। बाकी इंसिडेंट रे क्या होती है?
Ray of light that falls on the reflecting surface, मतलब अगर इसे मैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस मान रहा हूं, इसका मतलब क्या है, पीछे से पॉलिश है ये सरफेस, ठीक है, पॉलिश्ड है पीछे से ये सरफेस, और ये वाली साइड जो है ये रिफ्लेक्टिंग साइड है, मतलब यहां से रिफ्लेक्शन होगा। क्या है, रिफ्लेक्टिंग साइड है, यहां से क्या होगा बेटा, यहां से रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। नीचे वाली साइड को मैंने पॉलिश कर दिया, ऊपर वाली साइड से रिफ्लेक्शन हो सकता है, मतलब वो वाली साइड है जहां पे हम शक्ल देखते हैं, अपनी शक्ल का क्या होता है, रिफ्लेक्शन दिखाई देता है हमें। हम्म, बिल्कुल सही बात है। तो इस साइड में जितनी भी रे आके गिरेंगी, रे क्या होती है, रे होती है कि लाइट जिस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है उस डायरेक्शन में तीर का निशान लगा के दिखा दो, ठीक है। Arrow showing the propagation of light is called ray. Ray क्या होती है, एन एरो, ले डेफिनेशन रे की बता देता हूं, एक नंबर की आ सकती है। An arrow in the direction of propagation of light, light के प्रोपगेट करने की डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में लाइट जा रही है उस डायरेक्शन में एरो लगा के दिखा देते हैं ना, उसे बोलते हैं रे ऑफ लाइट। क्या बोलते हैं बेटा, रे ऑफ लाइट बोलते हैं। जिस डायरेक्शन में लाइट जा रही है उस डायरेक्शन में एरो का निशान लगा के दिखा दिया। देख लाइट ऐसे आ रही थी तो मैंने एरो का निशान लगा के दिखा दिया, तो ये क्या है, रे ऑफ लाइट है दोनों। क्या है बेटा, रे ऑफ लाइट है दोनों, ठीक है। अब इंसिडेंट रे क्या होगी, ऐसी रे जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे गिर रही है, मतलब that falls on the reflecting surface, यानी कि रिफ्लेक्शन से पहले जो सरफेस पे आ रही है वो इंसिडेंट रे है। रिफ्लेक्शन से पहले, रिफ्लेक्शन क्या होता है, टकराने के बाद वापस मीडियम में लौट जाना। तो रिफ्लेक्शन से पहले यानी टकराने से पहले जो रे आई वो है इंसिडेंट, और टकराने के बाद जो निकली वो है रिफ्लेक्टेड। यह है इंसिडेंट, इंसिडेंट रे और यह है रिफ्लेक्टेड रे। समझ में आया बेटा? किसी को कोई डाउट यहां तक? किसी को भी कोई डाउट? चलिए बेटा यहां तक किसी को भी कोई डाउट है? हम्म, कोई बहुत बड़ी बात नहीं की है हमने, हम सिर्फ एक एक मार्क की डेफिनेशन पे ध्यान दे रहे हैं ताकि हमें पता चल जाए। हाँ, अरे बेटा समझ नहीं आया किसी बच्चे को? ठीक है बताते हैं। हाँ ठीक है, क्लास नहीं चल रही है? क्लास चल तो रही है, ठीक है ठीक है ठीक है, नहीं चल रही क्लास, नहीं चल रही, ओके ठीक है बेटा मैं समझाता हूं आप लोगों को। हाँ हाँ हाँ, अरे बेटा क्लास चल तो रही है, आई गेस क्लास चल रही है, हम्म, ठीक है, तो मैं बताता हूं आप लोगों को, और घबराने की जरूरत नहीं है बेटा। जिन लोगों के पास क्लास नहीं आ रही है आप अपनी ऐप अपडेट कर लें ताकि आपको doubtnut की सारी सुविधाएं जो हैं वो मिलती रहें। प्लीज बेटा अपनी ऐप को अपडेट जरूर कर लें, ठीक है। हाँ चलिए, तो देखो यार मैंने क्या बोला, एक इंसिडेंट रे होती है और एक रिफ्लेक्टेड रे होती है। इंसिडेंट रे का क्या मतलब है? इंसिडेंट रे का मतलब है वो रे, मतलब कि वो रे या वो लाइट की रे जो सरफेस पे रिफ्लेक्शन से पहले आती है, मतलब सरफेस पे फॉल करती है ना, जो रिफ्लेक्शन होने के लिए कि भाई मैं आ गई मेरा रिफ्लेक्शन करवाओ, उसे बोलते हैं इंसिडेंट रे। क्या बोलते हैं? इंसिडेंट रे। और जब रिफ्लेक्शन के बाद जो रे जाती है कि मेरा हो चुका, उसे बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। दो तरीके की रे होंगी बेटा, क्या होंगी? दो तरीके की रे होंगी, एक होगी इंसिडेंट और एक होगी रिफ्लेक्टेड। इंसिडेंट आएगी ये बोलने कि मेरा रिफ्लेक्शन करवाओ, तो रिफ्लेक्शन से पहले जो सरफेस पे आ रही है दैट इज इंसिडेंट रे, ठीक है। रिफ्लेक्शन से पहले जो सरफेस पे गिर रही है वो इंसिडेंट रे है, और रिफ्लेक्शन के बाद जो जा रही है उसी मीडियम में लौट के दैट इज रिफ्लेक्टेड रे, कि मेरा हो चुका है। तो the ray of light that is sent back by the reflecting surface into the same medium जिससे आई है, इनटू द, ये भी लिख लेना बेटा, into the same medium. Clear है? इनटू द सेम मीडियम। चलिए यहां तक कहानी क्लियर हुई। अब देखो नॉर्मल क्या होता है। नॉर्मल का नाम आपने सुना होगा बेटा। नॉर्मल का मतलब होता है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, और ऐसा लिखा भी हुआ है कि normal is a line at right angle. Right angle का मतलब क्या है? 90 degree, 90 degree to the reflecting surface to the point of incident. मतलब मैंने क्या बोला? नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब क्या होता है? जैसे मान लो ये बेटा कोई सरफेस है, दिस इज रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ठीक है, ये क्या है? रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। अब यहां पे एक लाइट रे आई ऐसे, और रिफ्लेक्शन के बाद ऐसे चली गई, ठीक है, रिफ्लेक्शन के लिए ऐसे आई और ऐसे चली गई, ठीक है। अब देखो नॉर्मल की डेफिनेशन समझो। नॉर्मल की डेफिनेशन है कि normal is a line at 90 degree to the reflecting surface to the point of incidence. इस चीज को याद रखना है बस कि जिस पॉइंट पे लाइट आके गिरी है, जिस पॉइंट पे लाइट आके गिरी है उस पॉइंट पे मिरर के ऊपर 90 डिग्री की एक लाइन खींच दो, दिस इज नॉर्मल।
क्या इसका एंगल इधर से भी और इधर से भी 90 डिग्री है मिरर के साथ में? क्या ये बात आपको समझ में आई है बेटा? नॉर्मल का क्या मतलब है? नॉर्मल एक लाइन है, जैसे मान लो ये मिरर है, ये मिरर है, अपना शीशा ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, मैं अपनी शक्ल देख रहा हूं इसमें। तो बेटा जो रे ऐसे आएगी ना, डायरेक्ट ऐसे ऐसे, इस पे 90 डिग्री पे देख, 90 डिग्री है ना ये एंगल इसका और इसका, ठीक है, तो इसे बोला जाता है नॉर्मल। नॉर्मल का क्या मतलब है? नॉर्मल का मतलब बिल्कुल साफ है और बिल्कुल क्लियर है बेटा कि एक मिरर पे 90 डिग्री की लाइन बना दो। क्या बना दो? 90 डिग्री की लाइन बना दो। देख तेरे को दोबारा पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ऐसे समझा देता हूं अभी। देख ये मान लेते हैं इस प्रकार से, ये कोई रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ठीक है, क्या है ये? रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ठीक। अब मैंने क्या किया, इधर एक लाइट रे आई ऐसे और रिफ्लेक्शन के बाद ऐसे चली गई, ठीक है। अब मुझे ये बोला गया है, क्या बोला गया बेटा कि जो जो नॉर्मल है वो क्या है, वो परपेंडिकुलर लाइन है, मतलब कि एक 90 डिग्री की लाइन खींच दो सरफेस से, ठीक है। तो क्या ये नॉर्मल है? तो आप बोलोगे सर 90 डिग्री तो लग रही है ये मुझे, अरे इस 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 सरफेस के 90 डिग्री पे लाइन खींच दो, तो क्या ये नॉर्मल है? नहीं बेटा, ये नॉर्मल नहीं है। क्यों नहीं है? At the angle of incident, जो अपने पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है ना, जहां पे लाइट रे आई है वहीं पे खींचा जाएगा नॉर्मल। मतलब यहां पे आके गिरी है ना लाइट, तो नॉर्मल इसी पॉइंट से पास करेगा, बस इस चीज का याद रखना है। नॉर्मल क्या होगा बेटा? नॉर्मल का मतलब है अपनी जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है जिस पे लाइट आ रही है रिफ्लेक्शन के लिए, जिस पॉइंट पे आके गिरती है लाइट उसी पॉइंट पे बनाना 90 डिग्री का एंगल, आगे पीछे और कहीं नहीं बनाना, ठीक है। किस पॉइंट पे बनाना बेटा? उसी पॉइंट पे बनाना है जिस पॉइंट पे लाइट रे आके गिर रही है। क्लियर है? अगर मान लो लाइट रे यहां पे आ रही है, ऐसे मानो ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, मतलब नीचे से पॉलिश कर दी, ऊपर वाली सरफेस रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। मान लो ऐसे आई लाइट रे और ऐसे गई, अगर मैंने यहां पे 90 डिग्री का एंगल बना दिया ना तो ये नॉर्मल नहीं है। अब नॉर्मल यहां बनेगा जिस पॉइंट पे लाइट रे आके गिर रही है, बस इस चीज का याद रखना है, ठीक है। अब देखो छोटी सी चीज, angle of incidence, it is the angle made by the incident ray and the normal, मतलब इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल। किस किस के बीच का एंगल बेटा? इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल। अब देखो तेरे को याद याद करने के लिए चीजें बताता हूं छोटी छोटी सी। इंसिडेंट रे का मतलब क्या है? इंसिडेंट रे का मतलब है आने वाली, क्या है बेटा? आने वाली। रिफ्लेक्टेड रे का मतलब क्या है? जाने वाली। ये चीज तेरे को याद रखने के लिए बता रहा हूं। ये है मिरर पे आने वाली रे, ये है मिरर से जाने वाली रे, ठीक है। हाँ, और नॉर्मल क्या है? जिस पॉइंट पे आती है उस पे 90 डिग्री की एक लाइन खींच दो, ठीक है भाई साहब। ये मिरर है, ठीक है, क्लियर है। ये आने वाली रे और ये जाने वाली रे, क्या इस पॉइंट पे खींचा जाएगा नॉर्मल? बिल्कुल सही बात है, ये नॉर्मल है, ठीक है। अब इंसिडेंस एंगल या एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, ये इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट रे है ये, और ये रिफ्लेक्टिंग रे है। रिफ्लेक्टिंग क्यों है बेटा ये रिफ्लेक्टिंग? क्योंकि ये जाने वाली जा रही है, ये मिरर पे आ रही है। जो मिरर पे आती है वो इंसिडेंट, जो मिरर से जा रही है दूर वो रिफ्लेक्टेड, ठीक है। हाँ, रिफ्लेक्टेड भी बोल सकते हो, रिफ्लेक्टिंग भी बोल सकते हो, ठीक है। अब देखो क्या कहानी बनती है, ये समझते हैं कि नॉर्मल का और आने वाली का, यानी कि इंसिडेंट एंगल का, इंसिडेंट रे का जो एंगल बनता है उसे दिखाया जाता है आई से, और आई को बोलते हैं angle of incidence. I for incidence, I for I for incidence, I for वो वाला एंगल। मतलब आई क्यों कहा? एंगल ऑफ इंसिडेंस है। आई का मतलब आई से स्टार्ट होता है ना इंसिडेंट, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस बन गया वो, ठीक है। क्लियर है बेटा यहां तक? कोई समस्या किसी को जल्दी से बताओ फटाफट, जल्दी देख के बताओ यहां पे कोई समस्या किसी को भी, अरे किसी को भी कोई भी दिक्कत यहां तक? चलिए बेटा, हम्म हम्म, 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 बेटा सही है, क्लियर है सभी लोगों को? अरे सही है सभी लोगों को? हाँ क्लियर है बेटा, सभी लोगों को क्लियर होना चाहिए आई गेस, अगर ये क्लास देख पा रहे हो आप लोग तो। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। देखो angle of reflection, angle of reflection में क्या बोल रहा है बेटा? It is the angle made by the reflected ray and the normal. मतलब, मतलब यह है कि मान लो अगर ये अपने पास में मिरर है और इस पे लाइट ऐसे आई और ऐसे गई और ये खींचा मैंने यहां पे नॉर्मल, तो angle between normal and reflected ray, ये है रिफ्लेक्टेड रे, तो इन दोनों का बीच का एंगल है, उसे कहा जाता है angle of, angle of reflection. R से दिखाते हैं। ये लो बेटा स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, जल्दी बेटा। हम्म अरे जल्दी कर लो बेटा फटाफट। कोई नहीं बेटा, आपको ये क्लास दोबारा भी मिल जाएगी है ना, तो अभी फटाफट से देख लो अगर अभी से स्टार्ट हुई है तो। चलो हाँ रिपीट कर देता हूं, चलो बच्चों की अगर गुजारिश है तो मैं जरूर रिपीट करूंगा। हाँ ठीक है बेटा, रिपीट कर दूं? हाँ चलो रिपीट करते हैं। ओके ओके ओके। तो बेटा हमने इस चैप्टर को स्टार्ट किया लाइट के साथ में कि लाइट क्या होती है। तो लाइट क्या होती है? लाइट एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है या फिजिकल एंटिटी है या वो संसार का स्रोत है जो हमें सारी चीजों को देखने का क्या देता है, देखने के लिए शक्ति देता है। मतलब लाइट नहीं तो हमें नहीं दिखेगा, लाइट नहीं है तो हमें नहीं दिखाई देगा। क्लियर बात है? हमें दिखाई क्यों देता है? क्योंकि हम लाइट हमारी आंखों पे आती है ऑब्जेक्ट से टकराकर। मैंने एग्जांपल दिया था कि मान लो यहां पे एक पेड़ लगा हुआ है और मैं यहां पे खड़ा हुआ हूं, ठीक है। अब रात हो गई, बहुत घनी रात, और चारों तरफ कोई भी कोई भी कोई भी सोर्स नहीं है, चारों तरफ कोई भी सोर्स नहीं है, ठीक है। हाँ हाँ बेटा आज ही स्टार्ट हुआ है, चारों तरफ कोई भी लाइट का सोर्स नहीं है, रात हो चुकी है तो सूरज मतलब सूरज मामा चंदा मामा जो भी होते हैं वो भी नहीं, चंदा मामा तो है बट वो खुद की रोशनी से नहीं चमकते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, बहुत गहरी रात है तो मुझे ये पेड़ नहीं दिखाई देगा। और मान लो अमावस्या की रात है, मतलब आज तो चंद्रमा भी नहीं है, ठीक। तो क्योंकि कोई भी आसपास ऐसा सोर्स नहीं है जिससे लाइट आ सके, तो मुझे ये उस घनी रात में पेड़ नहीं दिखाई देगा। जबकि ये पेड़ जो है वो वहीं पे है, ये पेड़ जो है वो वहीं पे है, ये पेड़ जो है वो वहीं पे है जहां पे ये था। जैसे ही सुबह होती है, जैसे ही सुबह होती है तो मुझे ये पेड़ दिखाई देने लगता है। ऐसा क्यों? क्योंकि सूरज से लाइट की रे आती है, इससे टकराती है और मेरी आंखों पे आती है। जो रे टकरा के ऑब्जेक्ट से आंखों पे गिरती है वो पार्ट हमें ऑब्जेक्ट का दिखाई देता है। ठीक है, क्लियर है बेटा? क्लियर है बेटा, समझ में आ गया? हाँ ठीक है बेटा, समझ में आ गया। देखो मैंने क्या बोला, जो जैसे अगर मुझे ये वाला पार्ट देखना है तो लाइट की रे यहां पे भी पड़ रही होगी, क्योंकि सूरज से तो अनंत किरणें निकलती हैं। पूरे संसार को रोशनी कौन देता है? सूरज ही तो देता है। पूरे संसार को रोशनी कौन देता है? सूरज ही तो देता है। तो सूरज से यहां पे आके लाइट गिरी और मेरी आंख पे आ गई तो मुझे ये वाला पार्ट नजर आएगा। जहां जहां लाइट जाती है, चीजों को टकराती है और मेरी आंख पे आती है, मुझे वो ही चीज नजर आती है। ठीक है बेटा, क्लियर है? हाँ बेटा सब कुछ मिलेगा, नोट्स वोट्स। पहले तू कहानी को समझ, मैं क्या कह रहा हूं, ठीक। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे वर्ड्स किसी भी नोट से ज्यादा कीमती हैं, अगर आप सुनो तो, ठीक।
reflection of light क्या है, reflection of light क्या है समझा देता हूं। रिफ्लेक्शन बिल्कुल बेसिक चीज है कि यार लाइट जो है वो किसी सरफेस पे टकराए और वापस उसी मीडियम में लौट जाए, इसे रिफ्लेक्शन कहते हैं। क्या बोला मैंने? लाइट किसी सरफेस पे टकराए और वापस लौट जाए उसी मीडियम में। अरे इसके अंदर भी तो जा सकती थी लेकिन नहीं गई, जब वापस लौट गई तो उसे रिफ्लेक्शन कहते हैं। यानी कि when light falls on a surface and is bounces back into the same medium, we say reflection has taken place. चलो डेफिनेशन को फटाफट से क्या कर लो बेटा, कैप्चर कर लो, जो भी स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है या नोट्स लिखना है, जो भी करना है फटाफट से, ठीक है। हाँ, तो एक बच्चा पूछ रहा है कि इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक क्यों लिखा हुआ है। बेटा ये है ना तुझे बारहवीं में बताएंगे, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक क्यों लिखा हुआ है ये एक्चुअल में मतलब दसवीं में बात करने वाला टॉपिक है नहीं, क्योंकि बहुत बड़ी कहानी है। लाइट एक्चुअल में एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, यानी कि लाइट पार्टिकल भी है, लाइट वेव भी है और लाइट पार्टिकल भी है। लाइट में छोटे छोटे फोटोन्स होते हैं, क्या होते हैं? फोटोन्स। लेकिन अपन ये बारहवीं में पढ़ेंगे, ठीक है। जब तू दसवीं पास कर लेगा और तुझे लगेगा कि साइंस पढ़ने लायक हो गया है, देख अपन ने ये सब भी पढ़ा दिया। इंसिडेंट रे क्या होती है? मिरर पे आने वाली रे, मिरर पे आने वाली रे होती है इंसिडेंट रे, और जाने वाली रे होती है रिफ्लेक्टेड रे। क्या बेटा? आने वाली रे होती है मिरर पे इंसिडेंट रे, और जाने वाली रे होती है रिफ्लेक्टेड रे। तो इंसिडेंट रे का क्या लिखा है? Ray of light that falls on the reflecting surface, यानी कि मिरर पे आने वाली रे होती है इंसिडेंट और जाने वाली होती है रिफ्लेक्टेड। और नॉर्मल क्या होता है? नॉर्मल होता है line at 90 degree to the reflecting surface to the point of incidence. ये सब पढ़ा चुका हूं भाई, ठीक। मतलब <clears throat> फिर से एक बार बता देता हूं, चल कोई दिक्कत नहीं। काफी सारे बच्चों ने बोला कि आ, उनके पास अभी क्लास पहुंची है, उन्हें अभी दिखाई दे रहा है, ठीक है भाई, अब टेक्निकल कमी है तो कोई दिक्कत नहीं। ये मान लो अपने पास में क्या है बेटा, ये है अपने पास में मिरर, ठीक है, ध्यान देना, ये है अपने पास में मिरर, ठीक। अब क्या होगा, ये जो रे आई ये है इंसिडेंट रे, आने वाली रे है, इंसिडेंट रे बोलेंगे। ये जो रे गई ये है रिफ्लेक्टेड रे, क्योंकि ये मिरर से जा रही है दूर, रिफ्लेक्ट होके जा रही है, रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। अब जिस पॉइंट पे इंसिडेंट रे आती है, ध्यान से सुनना, जिस पॉइंट पे इंसिडेंट रे आती है उसी पॉइंट पे एक 90 डिग्री का लाइन खींचो मिरर के, मिरर के 90 डिग्री का लाइन। अरे अगर ये मिरर है तो क्या यही लाइन 90 डिग्री की होगी मिरर से? क्लियर है, समझ में आ गया? अगर ये मिरर है तो यही लाइन तो 90 डिग्री की होगी, लेकिन ये लाइन कहां पे खींचनी है? उस पॉइंट पे जिस पॉइंट पे इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे हैं। इसे हम कहते हैं नॉर्मल। नॉर्मल क्या है बेटा? नॉर्मल कुछ भी नहीं है, एक 90 डिग्री का कोण बनाते हुए लाइन है जो कि उस पॉइंट से गुजरता है जहां पे इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे आती और जाती है।
क्लियर है सभी लोगों को? चलिए अब देख, <coughs> आने वाली रे इंसिडेंट, जाने वाली रे रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है, नॉर्मल भी समझ में आ गया। अब एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होगा? एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होगा बेटा? एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा कि आने वाली रे यानी कि इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल, और इसे दिखाएंगे आई से, I for incidence and I for, I for incidence and I for, I for incidence and I for angle, angle of incidence. अरे आई से दिखाते ना, इंसिडेंस का मतलब आई, आई से स्टार्ट होता है इंसिडेंस, तो आई से दिखा दिया उस एंगल, ठीक है। हाँ, अब आगे चलते हैं। आगे चलेंगे तो बेटा देख, इंसिडेंट रे का मतलब, इंसिडेंस एंगल का मतलब इंसिडेंट रे का नॉर्मल के साथ एंगल, ठीक है। हाँ, अब आगे चलते हैं। ये है अपने पास में रिफ्लेक्टेड रे। कौन सी रे है? रिफ्लेक्टेड रे। तो रिफ्लेक्टेड रे का नॉर्मल के साथ में एंगल, उसे कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अगली स्लाइड में पता चलेगा। रिफ्लेक्टेड रे का नॉर्मल के साथ में एंगल, उसे बोलते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं? Angle of reflection. Reflected ray का किसके साथ एंगल? नॉर्मल के साथ एंगल। बेटा ये क्या है? ये है इंसिडेंट रे। ये क्या है? ये है रिफ्लेक्टेड रे। इंसिडेंट रे का नॉर्मल के साथ एंगल इंसिडेंट एंगल, और रिफ्लेक्टेड रे का नॉर्मल के साथ एंगल रिफ्लेक्शन एंगल या एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन पता चल गया, रिफ्लेक्टेड रे का नॉर्मल के साथ एंगल। ऑब्जेक्ट क्या होता है? It is the thing that forms an image on the screen. Object क्या होता है बेटा? हर कुछ चीज जो हमें दिखाई दे रही है वो ऑब्जेक्ट है, मतलब जिसकी भी हमें इमेज बनानी है वो ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, उसे याद रख लेना। हाँ, आगे चलते हैं। भाई तू क्विज लेने आया या पढ़ाई करने आया ये तो बता दे एक बारी, सब चीज आएगी। मुझे ऐसा लगता है कि इस क्लास में जो बच्चा बैठा है उसका मोटिव सिर्फ और सिर्फ एक है कि उसे पढ़ाई करनी है, ठीक है। और अगर नहीं करनी है तो बेटा फिर आप पढ़ते क्यों हो, ठीक है। क्विज भी हमारी होगी, but in the end of the class, at the end of the class हम क्विज भी करेंगे। चलिए, it is the reflection of the object on the screen. Image की डेफिनेशन क्या है? Reflection of the object on the screen. Clear है? क्लियर है बेटा? हाँ, हम प्लेन मिरर के ही बारे में बात कर रहे हैं, हम सिर्फ और सिर्फ प्लेन मिरर के ही बारे में बात कर रहे हैं बेटा, सिर्फ और सिर्फ प्लेन मिरर के बारे में, ठीक है। प्लेन मिरर की जो इमेज होती है प्लेन मिरर से बनने वाली, उसकी डेफिनेशन क्या होती है? It is the reflection of the object on the screen, ठीक है। क्लियर है? हाँ, अब आगे चलते हैं। वर्चुअल इमेज और रियल इमेज, दो टाइप की इमेज होती है। पहले आप इनका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं बताऊंगा कि इमेज होती क्या चीज है और वर्चुअल और रियल कैसे लिखा जाए, मतलब कैसे समझा जाए कि कौन सी इमेज वर्चुअल है और कौन सी इमेज रियल है, ठीक है बेटा। जल्दी फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लो और फिर आगे चलते हैं, ठीक है। चलिए, अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है, image formation from plane mirror, ठीक है। क्या है बेटा? इमेज फॉर्मेशन हमें देखना है प्लेन मिरर से, लेकिन उससे पहले हाँ हमने अभी लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन नहीं पढ़ा है, ठीक है। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन ये क्या होता है, क्योंकि अब हम डेफिनेशन सीख चुके हैं, क्योंकि अब हम डेफिनेशन सीख चुके हैं कि इंसिडेंट रे क्या है, रिफ्लेक्टेड रे क्या है, मिरर क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, है ना, सारी चीजें हम सीख चुके हैं, ठीक। तो अब आगे चलते हैं बेटा, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन समझते हैं। रिफ्लेक्शन के दो लॉ हैं, कितने लॉ हैं? दो लॉ हैं। पहला लॉ क्या है? पहला लॉ ये कहता है कि angle of incidence incidence is equal to angle of reflection, ठीक है बेटा, रिफ्लेक्शन, ये पहला लॉ है। पहला लॉ क्या कहता है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस बराबर होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के। इसका मीनिंग क्या है? देख, ये अपने पास में एक मिरर है, ठीक है, प्लेन मिरर की बात कर रहे हैं हम अभी, ठीक है। इस मिरर पे मान लो कोई रे आई ऐसे, ठीक है, और ऐसे चली गई, ठीक, क्लियर है। अब मुझे क्या करना पड़ा है, सबसे पहले मुझे नॉर्मल बनाना है। नॉर्मल क्या होता है, जिस पॉइंट पे लाइट आई है उस पॉइंट से एक 90 डिग्री इसके इसके मिरर के ऊपर 90 डिग्री की लाइन खींच दो, तो यही है भाई 90 डिग्री की लाइन, तो ये हो गया अपने पास में नॉर्मल। ये क्या है? इंसिडेंट रे, क्योंकि आने वाली रे को क्या बोलते हैं बेटा? इंसिडेंट रे। ये इंसिडेंट रे है, आने वाली रे को क्या बोलते हैं? इंसिडेंट। ये है रिफ्लेक्टेड रे। क्या है बेटा ये? रिफ्लेक्टेड रे है, ये रिफ्लेक्टेड रे है, ठीक है, ये इंसिडेंट रे है और ये रिफ्लेक्टेड रे है, ठीक। अब देख, एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? नॉर्मल के साथ आने वाली रे का एंगल होता है एंगल ऑफ इंसिडेंस, और नॉर्मल के साथ जाने वाली रे का एंगल होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो ये दोनों बराबर होंगे, यानी कि angle I will be equal to angle R. Clear है? अगर मैं बोलूं कि नॉर्मल के साथ कोई रे 30 डिग्री पे आती है तो कितने पे जाएगी? 30 पे ही जाएगी भाई, यही तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है कि जितने पे आएगी उतने पे ही जाएगी। यही तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है कि जितने पे आएगी उतने पे ही जाएगी। क्या कहानी याद रखनी है? जितने पे आएगी उतने पे ही जाएगी, लेकिन नॉर्मल के साथ। किसके साथ? नॉर्मल के साथ। याद रखना ये, जितने पे आएगी उतने पे ही जाएगी नॉर्मल के साथ। अब देख, अगर मैं ये बोलूं कि एक लाइट रे है, क्या है बेटा? एक लाइट रे है, और वो आती है नॉर्मल के साथ, ऐसे आती है कितने डिग्री पे, 60 डिग्री पे। तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन पूछा हुआ है आर, कितना होगा बताओ, कितना होगा, कितना होगा? 60 डिग्री होगा। क्यों होगा बेटा 60 डिग्री? क्योंकि जितने पे आएगी उतने पे ही जाएगी। जब आई 60 पे है तो जाएगी भी 60 पे ही, यही तो कहानी है। ये लॉ है बेटा, ये लॉ है रिफ्लेक्शन का, ठीक है। हाँ, जितने पे आई है उतने पे ही जाएगी, ठीक है बेटा। हाँ बेटा, हम नॉर्मल को बनाते क्यों हैं? क्योंकि हमें एंगल मेजर करने हैं। एंगल किसके साथ मेजर करते हैं हमेशा? नॉर्मल के साथ। याद रखना, एंगल हमेशा याद रखो, नोट डाल के लिखो, ये चीज याद रखनी है। एंगल हमेशा हमेशा किसके साथ मेजर होगा? नॉर्मल के साथ। किसके साथ बेटा? नॉर्मल के साथ। एंगल हमेशा किसके साथ लेना है? नॉर्मल के साथ, ठीक है। ये पावर पॉइंट है अपना, इसे भूलना नहीं है। एंगल हमेशा किसके साथ लेना है? नॉर्मल के साथ, ठीक है। क्लियर है? हाँ, अब आगे चलते हैं। आगे अगर चलेंगे तो दूसरा लॉ आता है, ये तो पहला लॉ होगा, दूसरा लॉ आता है। दूसरा लॉ क्या है कि इंसिडेंट रे, कौन सी इंसिडेंट रे, यानी कि अपनी भाषा में आने वाली, इंसिडेंट रे यानी कि आने वाली, रिफ्लेक्टेड रे। अभी आपके डाउट्स पे भी आऊंगा बेटा, बस थोड़ा सा अभी क्लास थोड़ी लेट हो गई ना, कुछ बच्चों को बाद में पता चली तो बेटा आपको दोबारा से पढ़ाना पड़ रहा है ना। हाँ हाँ बेटा, सारे सवालों का अभी जवाब देंगे ना, अभी जवाब देंगे सारे सवालों का। Incident ray, reflected ray and normal, ठीक है, exist in same plane, same plane मतलब कि एक ही प्लेन में होते हैं। जैसे मैं इंसिडेंट रे की बात कर रहा हूं, रिफ्लेक्टेड रे की बात कर रहा हूं, नॉर्मल की बात कर रहा हूं, ये तीनों एक ही प्लेन में है। अरे ये प्लेन ही तो है जिसमें दो एक्सिस होती हैं उसे प्लेन कहते हैं। तो ये प्लेन ही अपने पास में, तो एक ही प्लेन में दिखा रहा हूं मैं इनको। ऐसा नहीं है कि इंसिडेंट रे यहां आई, रिफ्लेक्टेड रे यहां गई और नॉर्मल ऐसे प्लेन के बाहर जा रहा है, ऐसा नहीं होगा, तीनों एक ही प्लेन में होंगे। क्लियर है बेटा? सही है, सही है बेटा। हाँ बेटा, हम है ना अभी प्लेन सरफेस से या प्लेन मिरर से रिफ्लेक्शन पढ़ रहे हैं, है ना। इरेगुलर रिफ्लेक्शन, अगर मैं इरेगुलर रिफ्लेक्शन की बात करूं तो वो तो सरफेस खुरदरी होती है, तो वहां तो हम अलग बात करेंगे ना। अभी हमारी सरफेस प्लेन है तो मैं आज ही पढ़ा दूं सारी चीज आपको, चैप्टर खत्म कर दूं आज ही, ऐसा तो नहीं हो सकता। मेरे को क्या करना है बेटा, उसी हिसाब से पढ़ाना है ना जिस हिसाब से आप लोगों को समझ में आए। क्लियर है? तीनों चीजें कौन कौन, तीन लोग याद रखने, इंसिडेंट, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड। इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। Incident ray, normal and reflected ray, तीनों एक प्लेन में होंगे। और दूसरी कहानी क्या है? दूसरी कहानी यह है कि जितने पे आएगी उतने पे ही जाएगी, ठीक है। अब इसका एक छोटा सा सवाल करके दिखा दो मेरे को। ये मान लो कोई मिरर है, ठीक है, और मान लो बिल्कुल परपेंडिकुलर रे आई, ठीक है, परपेंडिकुलर रे आई है ना। हाँ हाँ, पूरा क्लास रिपीट कर दूंगा बेटा, मेरे पास और कोई काम भी नहीं है वैसे भी। चलो ये बताओ पहले फटाफट से बेटा, आप बाद में देख लेना ना, जब आपको, आप या तो क्लास में टाइम पे आओ या आप बाद में देख लो, ठीक है। हाँ हाँ, चलो एक बच्चे का डाउट है कि इसमें 90 डिग्री पे अगर रे आएगी तो कैसे होगा। बेटा देख, मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला तुझे कॉन्सेप्ट पकड़ना है, मैंने जो बात बोली है उसका कॉन्सेप्ट पकड़ो। मैंने क्या बोला कि अपने को क्या करना है, नॉर्मल बनाना है। मान लो क्या बनाना है, नॉर्मल बनाना है। नॉर्मल कैसे बनाएंगे? नॉर्मल बनाएंगे, देखो कैसे बनाएंगे नॉर्मल। नॉर्मल बनाएंगे कि जो मिरर है उस पे 90 डिग्री की लाइन खींचनी है और इंसिडेंट पॉइंट से जानी चाहिए वो लाइन, है ना। तो ये रहा इंसिडेंट पॉइंट, इंसिडेंट पॉइंट है ये, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, इंसिडेंट पॉइंट है ये, यहां पे लाइट आई। अब इस पॉइंट पे 90 डिग्री खींच दो लाइन, तो इस मिरर के परपेंडिकुलर यानी कि इसी लाइन के ऊपर एक और लाइन आ जाएगी, तो लाल वाली लाइन है ना, ये है अपना नॉर्मल, ठीक है। अब मैंने क्या बोला कि नॉर्मल के साथ, देख एंगल हमेशा नॉर्मल के साथ, तेरे को एक एक चीज क्लियर हो जाएगी, एंगल हमेशा नॉर्मल के साथ, कि जितने पे आएगी उतने पे ही जाएगी, ऐसा ही होता है, जितने पे आएगी उतने पे ही वापस जाएगी। क्लियर है बेटा? जितने पे आएगी उतने पे ही वापस जाएगी, ठीक है। तो कितने पे आई है नॉर्मल के साथ, एंगल हमेशा नॉर्मल के साथ, याद रख, एंगल हमेशा नॉर्मल के साथ। तो कितने पे आई है नॉर्मल के साथ? जीरो डिग्री पे। अरे एक ही लाइन में है ना दोनों, तो जीरो डिग्री एंगल है नॉर्मल के साथ इसका। इधर होती तो कुछ एंगल होता, इधर होती तो कुछ एंगल होता, अभी तो जीरो डिग्री है ना। क्लियर है बेटा? तो मुझे पता चल गया कि जीरो डिग्री पे आई है ये नॉर्मल के साथ, तो जाएगी भी कितने पे? जीरो पे, यानी कि इसी लाइन के अलोंग ये ऊपर लौट जाएगी। ठीक है, बिल्कुल सही बात है बेटा, आंसर इज जीरो। देख हमें कुछ नहीं करना है, बिल्कुल बेसिक चीज है कि एंगल हमेशा लेना है नॉर्मल के साथ, ठीक है, किसके साथ? नॉर्मल के साथ, और जितने पे आएगी उतने पे ही वापस भेज देंगे। क्लियर है? क्लियर है सभी लोगों को? अरे यार नॉर्मल के साथ एंगल लेना है, तो जब रे ऐसे आ रही है और नॉर्मल भी ऐसे ही है, तो दोनों के बीच का एंगल जीरो नहीं हुआ क्या? जीरो हुआ दोनों का एंगल। अरे नॉर्मल का और इंसिडेंट रे का, तो जीरो पे आ रही है तो जीरो पे वापस चली जाएगी ऐसे ही। ठीक है बेटा, क्लियर है? चलिए, अगर आपको कोई भी डाउट है तो अभी तक पूछ सकते हो मेरे से, क्योंकि आज मुझे बहुत कुछ पढ़ाना था आप लोगों को, बट अब वो कल ही हो पाएगा अगली क्लास में। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन तक कोई भी डाउट है आप लोगों को तो प्लीज पूछ सकते हो, कोई भी डाउट जो भी दिमाग में आ रहा है।
अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है, हाँ फिर से पूरी क्लास रिपीट कर देता हूं बेटा, अभी कर रहा हूं, बस कोई दिक्कत ही नहीं है। तू पहले ये बता डाउट है क्या तेरे को? हम्म, क्लास में अभी रिपीट करूंगा, पहले ये बता डाउट है क्या? नब्बे से जीरो कैसे? सुन भाई बात मेरी, मैंने क्या बोला है, एंगल हमेशा नॉर्मल के साथ लेना है। किसके साथ लेना है? नॉर्मल के साथ। देख बिल्कुल सीधी सी बात है कि नॉर्मल क्या होता है पहले ये बात समझ। जिस पॉइंट पे लाइट रे आके गिरती है, जिस पीस, जिस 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 पॉइंट पे लाइट रे आके गिरती है उस पे हम क्या करते हैं कि 90 डिग्री की लाइन खींच देते हैं। ये हो गया नॉर्मल, ठीक है। अब नॉर्मल के साथ हमें एंगल देखना है, नॉर्मल के साथ क्या देखना है? एंगल देखना है, ठीक है। नॉर्मल के साथ क्या देखना है? एंगल देखना है। तो अगर मैं इस लाइन का और इसी लाइन का एंगल देखना चाहूं तो क्या इन दोनों का एंगल जीरो होगा? अरे इन दोनों का एंगल जीरो होगा। इन दोनों का एंगल जीरो क्यों होगा? क्योंकि दोनों लाइन सेम है। अरे दो पैरेलल लाइन के बीच का एंगल कितना होता है? जीरो होता है। क्लियर है सभी लोगों को? हाँ, तो यही तो हो रहा है। जब नॉर्मल से जीरो डिग्री पे आ रही है, क्योंकि नॉर्मल के ऊपर ही गिर रही है ना, तो नॉर्मल के ऊपर से ही चली जाएगी। एंगल पे आएगी तो ही एंगल पे जाएगी, बट नॉर्मल पे आएगी तो वापस वहीं से लौट जाएगी, ठीक है। क्लियर है सभी लोगों को? चलिए, आई होप यहां तक आप लोगों को क्लैरिटी होगी। अब यार बाकी की कहानी अगली क्लास में करते हैं, ठीक है। हाँ क्लियर है बेटा, समझ में आ गया? अरे नॉर्मल के साथ एंगल है ना, अरे बेटा नॉर्मल के साथ एंगल, अगर मैं बोलूं कि इस लाइन का और इस लाइन का एंगल कितना है, तो ये 180 कैसे हो गया? इन दोनों के बीच का एंगल कितना है? नॉर्मल की डायरेक्शन थोड़ी होती है, नॉर्मल तो एक सीधी लाइन है बेटा। देख 180 डिग्री एंगल होता है जब इधर और इधर हो लाइट, ये दोनों रे, है ना। क्लियर है, समझ में आ गया? क्लियर है बेटा? हाँ ठीक है। देख 180 डिग्री का मतलब होता है एक रे ऐसे और एक लाइन ऐसे हो, तब एंगल 180 होता है। जीरो का मतलब होता है एक लाइन ऐसे और एक लाइन ऐसे पैरेलल हो दोनों, तो जीरो डिग्री एंगल होता है। क्लियर है? कितना डिग्री यहाँ पे? जीरो डिग्री एंगल है, यहाँ पे 180 डिग्री एंगल है। ये चीज आपको छठी में सिखाई जाती है। क्लियर है? हाँ। प्लेन सरफेस और एंगल ऑफ इंसिडेंस रे पर कौन सा एंगल होगा? देखो एक बच्चे ने बहुत सही सवाल पूछा है कि सरफेस और इंसिडेंट रे का कौन सा एंगल होगा। देख अब तेरे को पता है कि ये एंगल है 60 डिग्री, कितना है बेटा ये एंगल? 60 डिग्री है। और मैंने ये बोला है कि नॉर्मल का एंगल 90 डिग्री होता है किसके साथ? सरफेस के साथ। यानी कि ये पूरा एंगल है 90, ये है 60, तो क्या ये 30 डिग्री होना चाहिए? कितना होना चाहिए? 30 डिग्री होना चाहिए। क्लियर है?
हाँ बिल्कुल सही बात है, है ना। ये पूरा एंगल क्योंकि 90 है, ये पूरा एंगल 90 है, ये वाला 60 है, तो बचा हुआ 30 होना चाहिए। हाँ बिल्कुल सही। अब बेटा आगे की बात कल से करते हैं। चलिए आई होप आप लोगों को समझ में आ चुकी है, क्लास खत्म हो चुकी है और मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.